नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको हिंदी दिवस के बारे में कुछ बताना चाहती हूँ। हिंदी दिवस पर हमने ठाना है लोगों में हिंदी का स्वाभिमान जगाना है। हर साल 14 september को हिंदी दिवस मनाया जाता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि इस दिन भारत की संविधान सभा ने देवनागरी लिपि में लिखी गई हिंदी भाषा को भारत गणराज्य की आधिकारिक भाषा के रूप में इस्तेमाल करने के दिन को हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह हर साल हिंदी के महत्व पर जोर देने और हर पीढ़ी के बीच इसको बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है। जो अंग्रेज़ी से प्रभावित है, यह युवाओं को अपनी जड़ों के बारे में याद दिलाने का एक तरीका है। जहाँ अंग्रेज़ी एक विश्वव्यापी भाषा है और इसके महत्व को अनदेखा नहीं किया जा सकता है, वहीं हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि हम पहले भारतीय हैं और हमारे और हमें हमारी राष्ट्रीय भाषा का सम्मान करना चाहिए। आधिकारिक भाषा के रूप में हिंदी को अपनाने से साबित होता है कि सत्ता में रहने वाले लोग अपनी जड़ों को पहचानते हैं और चाहते हैं कि लोग लोगों द्वारा हिंदी को भी महत्व दिया जाए। सबसे प्यारी सबसे न्यारी हिंदी है राष्ट्रभाषा हमारी, कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी हिंदी ही है संस्कृति हमारी। यह जन जन की है दुलारी, क्योंकि हिंदी है पहचान हमारी। धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना।